हेलो नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आज हम देखने वाले हैं बिहार विधानसभा की सिक्योरिटी गार्ड का जो है न्यू वैकेंसी निकल के आया है। तो इसमें हम देखने वाले हैं टोटल पोस्ट कितना रहने वाला, एप्लीकेशन फ़ी कितना लगने वाला है आपका, और जो है एज लिमिट क्या होने वाला है, और जो है आपका हाइट कितना होने वाला है। तो ये सभी चीज़ इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना समय व्यर्थ किए हुए, और अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं जो है दिया गया है आपका जो है पोस्ट नेम, यहाँ पर देख सकते हैं bihar vidhan sabha security guard 2023। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट नेम दिया गया है आपका सिक्योरिटी गार्ड का। उसके बाद टोटल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर 69 टोटल पोस्ट है। उसके बाद आप देख सकते हैं सैलरी की बात करें तो आप सैलरी आप यहाँ पर देख सकते हैं जो है पे स्केल आपका जो है लेवल थर्ड होने वाला है। आप इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर के जो उनहत्तर हज़ार एक सौ तक जो है आपको पेमेंट मिलने वाला है। इसका जो है जॉब लोकेशन की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जॉब लोकेशन होने वाला है बिहार। उसके बाद जो है एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट आप देख लीजिए, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है स्टार्टिंग डेट रखा गया है 25 अप्रैल 2023 से लेकर के जो है 16 मई 2023 तक। इसके बीच में जो है आप सभी जो है ऑनलाइन इसका ऑनलाइन प्रोसेस रखा गया है, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और सभी व्यक्ति जो है ज़रूर अप्लाई कर दीजिएगा, पोस्ट देख करके जो है अप्लाई कीजिएगा। उसके बाद जो है अप्लाई करने का ऑफिशियल वेबसाइट आप यहाँ पर देख सकते हैं दिया गया है। इस वेबसाइट से जो है आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें देख सकते हैं कितना एप्लीकेशन फ़ी आपका लगने वाला है, तो आप देख सकते हैं U R, O B C, E W, E B C अगर आते हैं तो आप यहाँ पर जो है छः सौ पचहत्तर रुपये आपका लगने वाला है। अगर आप जो है एस सी, एस टी और कैटेगरी से आते हैं या यहाँ पर देख सकते हैं फेमी फीमेल कैटेगरी से आते हैं तो आपको एक सौ अस्सी रुपया मात्र लगने वाला है। उसके बाद देख लीजिए टोटल पोस्ट, टोटल पोस्ट जो है कितना है आप इसमें देख लीजिए। यहाँ पर जो है कैटेगरी दिया गया है, टोटल पोस्ट दिया गया है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर जो है यूआर कैटेगरी का देख सकते हैं आपका कितना है यूआर कैटेगरी का, तो यहाँ पर जो है 29 यूआर कैटेगरी का है, ठीक है। उसके बाद इधर देख सकते हैं ईबीसी का जो है 7 है। और इधर देख सकते हैं आपका जो है रिजर्वेशन फॉर फीमेल, फीमेल के लिए जो है 10 सीट रिजर्व है। यहाँ पर जो है ईबीसी में जो है 3 सीट रिजर्व है और एससी में जो है 4 सीट रिजर्व है। उसके बाद जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं सिटी में जो है 1 सीट अवेलेबल है। उसके बाद जो है बीसी में जो है 12 सीट और फीमेल के लिए जो है 5 सीट अवेलेबल है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ओबीसी में जो है 9 सीट बचा हुआ है और इसमें देख सकते हैं 3 सीट है। और इसमें देख सकते हैं ओबीसी फीमेल में जो है सिर्फ एक सीट है और रिजर्व में जो है यहाँ पर 0 है, इसमें जो है कोई सीट नहीं है।
उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर जो है age limit security guard recruitment 2023, इसमें जो है एज का क्राइटेरिया क्या रखा गया है तो आप सभी देख लीजिए। यहाँ पर जो है मिनिमम एज रखा गया है अठारह वर्ष, उसके बाद जो है आपके कैटेगरी के अनुसार जो है रखा गया है। यहाँ पर देख सकते हैं यू आर मेल फीमेल का जो है ट्वेंटी फाइव ईयर्स रखा गया। उसके बाद जो है ई बी सी का और ओ बी सी का जो है सत्ताईस वर्ष रखा गया। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं नीचे में दिया गया है आपका जो है ई बी सी और ओ बी सी फीमेल का, यहाँ पर देख सकते हैं फीमेल का जो है अट्ठाईस वर्ष रखा गया। उसके बाद देख सकते हैं एस सी एस टी मेल और फीमेल का जो है तीस वर्ष रखा गया है। और जो है एज रिलैक्सेशन जो है आपका नोटिफिकेशन के अनुसार जो है आपको मिलने वाला है। इसके बाद जो है इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है तो आपका जो है रिटन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद जो है पीटी होगा, फिजिकल होगा और उसके बाद जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपका सिलेक्शन प्रोसेस में। उसके बाद जो है आपका हाइट कितना होना चाहिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो मेल का जो है रखा गया यहाँ पर हाइट जो है 167.5 सेंटीमीटर से लेकर के जो है चेस्ट आपका होना चाहिए seven six point seventy six point five centimetre होना चाहिए चेस्ट, और हाइट आपका रखा गया है 167.5 सेंटीमीटर होना चाहिए। और जो है फीमेल का हाइट कितना रखा गया तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर जो है फीमेल का हाइट रखा गया है one five four point six centimetre जो है रखा गया है, यानी एक सौ चौवन पॉइंट सिक्स रखा गया है। तो आप सभी जो है अपनी इच्छा अनुसार जो है इस डेट में जो है आप सभी जो है अप्लाई कर दीजिएगा ज़रूर, अगर आप विधानसभा का जो है फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। Thanks for watching this video.